Hey guys welcome back to the channel super sonic कैसे हैं आप सभी? I hope so आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। SUPER SONIC चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। आज की जो वीडियो रहने वाली है टॉप टेन ट्रैवलर एक्सीडेंट के ऊपर रहने वाली है। सभी लोगों ने भाई फोर्स के ट्रैवलर को तो देखा ही होगा या फिर कभी ना कभी उसके अंदर ट्रैवल भी किया होगा। ये गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा वीएस में यूज़ की जाती है। आप लोगों ने इसे एंबुलेंस के रूप में भी देखा होगा। अगर आपको कहीं ट्रैवल करना है तो उसके रूप में भी देखा होगा। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा यूजेज जो है इस गाड़ी का होता है, क्योंकि एक मिनी बस की तरह है, काफ़ी ज़्यादा फैमिली अगर आपकी बड़ी है और अगर आपको ट्रैवल करने के लिए कहीं जाना है तो आप इस ट्रैवलर को बुक कर सकते हो। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इसी के कुछ एक्सीडेंट्स के बारे में कि कैसे ये एक्सीडेंट्स हो गए हैं और सारी की सारी चीज़ों के बारे में। वैसे आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो ट्रैवलर है ये कितना ज़्यादा सेफ़ है और कितना ज़्यादा नहीं? और अगर मैं आप लोगों को अभी ऑप्शन दूँ कि भाई अगर आपको एक फोर्स का ट्रैवलर खरीदना हो और टाटा का विंगर, तो दोनों में से आप किसको खरीदना ज़्यादा पसंद करेंगे और किस वजह से, आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। खैर वो सब छोड़ते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो नंबर वन जो एक्सीडेंट है भाई, ये एक्सीडेंट होता है मिनी बस और एक ट्रैवलर के बीच में एन एच थर्टी सेवन पे। लगभग सुबह के साढ़े आठ बजे ये एक्सीडेंट होता है। जो ये एक्सीडेंट होता है, जितने भी आई विटनेस लोग रहते हैं जिन्होंने ये एक्सीडेंट होता हुआ देखा है, वो लोग बताते हैं जो ट्रैवलर रहता है ना भाई, वो क्या कहते हैं ओवरटेक करने की कोशिश करता है एक कार को, और सिर्फ और सिर्फ ओवरटेक करने की वजह से ही सारा का सारा एक्सीडेंट हो जाता है। होता क्या है, जैसे ही ट्रैवलर ओवरटेक करने की कोशिश करता है एक कार को, सामने से एक बस आ जाती है जिसकी वजह से जो है वो आपस में एक दूसरे को हिट कर देती हैं, जो कि अपोजिट डायरेक्शन से आ रही होती है। और इस एक्सीडेंट में लगभग नौ पैसेंजर की तो ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है, जो कि ट्रैवलर में बैठे रहते हैं, और एक जो ड्राइवर रहता है भाई उसकी भी डेथ हो जाती है। और बाकी जो बस के अंदर लोग बैठे रहते हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा इंजरीज आती है। ये एक्सीडेंट इतना ज़्यादा भयंकर रहता है, जब आपस में ये दोनों गाड़ियाँ कोलाइड होती हैं तो भाई जो बस है भाई वो उसको घसीटती हुई ले जाकर के तालाब के अंदर गिरा देती है। और यहाँ पर अगर आप बस और ट्रैवलर को देखोगे तो आप दोनों की हालत देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा खस्ता हुई पड़ी है। नेक्स्ट नंबर टू, ये एक्सीडेंट होता है हिमाचल प्रदेश के मंडी जिला में। एक टूरिस्ट बस और एक टेम्पो ट्रैवलर का ये हेड ऑन कोलिजन हो जाता है और ये एक्सीडेंट भी काफ़ी ज़्यादा भयानक है। बेसिकली टेम्पो ट्रैवलर में जो रहते हैं वो स्कूल के बच्चे बैठ के जा रहे होते हैं और टूरिस्ट बस में भाई टूर पे मतलब घूमने फिरने के लिए आए होते हैं, शिमला विमला घूमने के लिए। तो यहाँ पर जो एक्सीडेंट है भाई, इस एक्सीडेंट के अंदर लगभग एक बंदे की तो ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है और दस लोग इंजर्ड हो जाते हैं। ये एक्सीडेंट इतना ज़्यादा ज़ोरदार रहता है कि भाई मतलब लोग जो इस ट्रैवलर के अंदर फंसे रहते हैं ना, उनको जेसीबी से निकालना पड़ता है। मतलब आप लोग खुद अंदाज़ा लगा लो कि किस फोर्स से कितनी स्पीड में ये एक्सीडेंट हुआ होगा। टक्कर इतनी ज़ोरदार रहती है कि जो बस नीचे से ऊपर की तरफ आ रही होती है और ट्रैवलर नीचे की तरफ जा रहा होता है, बस जैसी ट्रैवलर को हिट करती है तो भाई मतलब इतनी ज़्यादा फोर्स से हिट करती है कि जो ट्रैवलर की डायरेक्शन रहती है ना उसको अपनी तरफ मोड़ देती है। मतलब इतनी बुरी तरीके से ये एक्सीडेंट होता है। यहाँ पर अगर मैं बस के बारे में बात करूँ तो भाई बस को अगर आप देखोगे तो उसका बम्पर, विंडशील्ड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि डैमेज हो गई है। और बस में जितने भी लोग बैठे थे उनमें कम ही लोग इंजर्ड हुए, बट जो ट्रैवलर के अंदर बैठे हुए स्कूल के बच्चे स्टूडेंट्स थे ना भाई, उनको थोड़ी बहुत ज़्यादा इंजरीज आ गई। ट्रैवलर को देखोगे तो भाई यहाँ पर आप लोगों को साफ देखने को मिलेगा कि ट्रैवलर के अंदर डैमेज बहुत ज़्यादा है। फ्रंट से ये काफ़ी बुरी तरीके से पिचक गया है अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे। खैर यहाँ पर अनहोनी होने से रह गई क्योंकि भाई ये बस, बस और जो ट्रैवलर है वो कहीं पहाड़ से नीचे नहीं करे, साइड में ही बिल्कुल खड़े हो गए, जिसकी वजह से सबकी जान बच गई।
अदरवाइज इससे भी भयानक हादसा हो सकता था। नेक्स्ट नंबर थ्री, ये एक्सीडेंट होता है गुवाहाटी में, जहां एक हस्बैंड वाइफ और एक किड अपनी गाड़ी में बैठ के अपनी डेस्टिनेशन की तरफ जा रहे होते हैं। और एक ट्रैवलर जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में आता है और इस कार को हिट कर देता है। ये टक्कर इतनी ज़्यादा ज़ोरदार रहती है कि आप कार की इमेजेस देख के खुद अंदाज़ा लगा सकते हो। फ्रंट से बोनट, बम्पर, हेडलाइट सब कुछ पिचक गया है, विंडशील्ड भी इसकी खत्म हो गई है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बुरा एक्सीडेंट हो जाता है। जो ट्रैवलर रहता है उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज रहते हैं। जो आई विटनेस लोग रहते हैं जिन्होंने ये एक्सीडेंट होते हुए देखा होता है, वो लोग बताते हैं कि जो ट्रैवलर रहता है उसी की गलती रहती है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा ओवर स्पीडिंग कर रहा होता है इस गाड़ी के साथ में। यहाँ पर अगर आप कार को देखोगे तो भाई डैमेज आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा और जो इसके अंदर हस्बैंड वाइफ बैठे रहते हैं भाई उनकी तो ऑन the spot death हो जाती है। उसका जो आठ साल का एक लड़का रहता है भाई वो इंजर्ड हो जाता है, जिसे फटाफट हॉस्पिटल लेकर के जाया जाता है। इसके अलावा ट्रैवलर के अंदर बैठे पंद्रह लोग जो रहते हैं वो भी काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाते हैं और जो ट्रैवलर का ड्राइवर रहता है भाई उसको अरेस्ट कर लेती है पुलिस। नेक्स्ट नंबर फोर, ये यूके का एक्सीडेंट है जो कि उत्तराखंड में होता है। दो ट्रैवलर का एक साथ ही एक्सीडेंट हो जाता है। होता क्या है, जो फर्स्ट ट्रैवलर वाला बंदा रहता है वो अपनी डेस्टिनेशन की तरफ जा रहा होता है और सामने से एक कार आ रही होती है जिसे वो मतलब साइड देने की कोशिश करता है और उतने ही बीच में पता नहीं कैसे जो ट्रैवलर रहता है भाई वो अनकंट्रोल हो जाता है और अनकंट्रोल होने के बाद पूरी तरीके से पलट जाता है एक तरफ। और जैसे ही उसके पीछे वाला जो ड्राइवर रहता है भाई वो जैसे ही ये सीन होता हुआ देखता है वो भी काफ़ी ज़्यादा होपलेस हो जाता है और ट्रक को इधर उधर मोड़ने लगता है, जिसकी वजह से भाई जो ट्रक है वो पूरी तरीके से आउट ऑफ कंट्रोल होता है और वो एक गड्ढा या फिर एक खाई टाइप रहती है, सीधा ले जाकर के भाई ट्रक उसके अंदर गिरा देता है। इस एक्सीडेंट में लगभग पाँच लोगों की तो ऑन the spot death हो जाती है और लगभग चौबीस से भी ज़्यादा लोग जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाते हैं। यहाँ पर जो सारी की सारी गलती रहती है भाई मेरे को लगता है अगर आप लोग भी गाड़ियों को पहाड़ पर चलाते हो तो थोड़ा सा यार सिंसेरिटी की तरह चलाओ, मतलब ऐसा नहीं है कि कट्स इतने सारे मिल रहे हैं आपको तो एकदम से ओवर स्पीडिंग करते हुए लेकर के जाओ, क्योंकि आपको नहीं पता कि सामने से कौन सी गाड़ी आ रही है, कितनी स्पीड पर आ रही है या फिर कितना बड़ा व्हीकल रहने वाला है। तो अगर आप लोग भी पहाड़ पर कभी गाड़ी चलाते हैं तो थोड़ा सा भाई सतर्क होकर चलाओ, क्योंकि नॉर्मल रोड पे गाड़ी चलाना और पहाड़ों में गाड़ी चलाने में बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। मतलब आपकी एक नैनो सेकंड की भी गलती होगी ना तो उसका जो खामियाजा रहेगा ना वो आपकी ज़िंदगी से ही जुड़ा रहेगा, मतलब ख़त्म, सब कुछ ख़त्म, गाड़ी तो जाएगी जाएगी, आप भी चले जाओगे। तो इसलिए हमेशा ध्यान से चलाना चाहिए आप लोगों को गाड़ी। वहीं अगर मैं बात करूँ ट्रैवलर की तो भाई यहाँ पर देख सकते हो जो एक ट्रैवलर है वो तो पूरी तरीके से पलट गया है और जो दूसरा ट्रैवलर है वो गड्ढे वड्ढे में जाकर के गिरा पड़ा है। नेक्स्ट नंबर फाइव, ये एक्सीडेंट कर्नाटका में होता है ट्रैवलर और एक लॉरी के साथ। बेसिकली ये एक्सीडेंट भी भाई एक दूसरे को ओवरटेक करने की वजह से होता है और जिसकी वजह से भाई ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो जाता है। होता क्या है, जो डिपर रहता है मतलब जो ट्रक ड्राइवर रहता है वो भाई सामने से आ रहा होता है और वो एक कार को ओवरटेक करने की कोशिश करता है। इतने में ही जो ट्रैवलर है भाई वो एकदम से सामने आ जाता है। दोनों पैनिक ब्रेकिंग करते हैं but end of the moment भाई जा करके जो दोनों ट्रक और जो ट्रैवलर है वो आपस में हिट ही हो जाते हैं। खैर यहाँ पर अगर आप लोग एक्सीडेंट में देखोगे तो भाई आप लोगों को खुद अंदाज़ा लग जाएगा कि स्पीड कितनी ज़्यादा रही थी। ब्रेक मारने के बावजूद भी भाई जो ट्रक और जो ट्रैवलर है वो आपस में एक दूसरे से भिड़ जाते हैं। इस एक्सीडेंट में तीन लोगों की तो ऑन the spot death हो जाती है और लगभग चौदह से भी ज़्यादा लोग जो हैं वो इंजर्ड हो जाते हैं। ये सारा का सारा एक्सीडेंट सिर्फ और सिर्फ ओवरटेकिंग करने की वजह से होता है। अगर ये लोग ओवरटेकिंग नहीं करते या फिर देख के समझ के ओवरटेकिंग करते तो शायद ये हेड ऑन कोलिजन होता ही नहीं। और यहाँ पर ट्रैवलर की भी आप लोग हालत देख सकते हो, फ्रंट से काफ़ी ज़्यादा खस्ता हुई पड़ी है, मतलब हालत ख़राब है जो ट्रैवलर की है।
नेक्स्ट नंबर सिक्स, बस और एक टेंपो ट्रैवलर में एक्सीडेंट होता है और वो भी हेड ऑन कॉलिजन। भाई एक बस जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा बल्कि और काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है as a normal tempo traveller के अकॉर्डिंग देखोगे, और बस जब हिट करेगी ना तो भाई ट्रैवलर का काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा ही होगा। ये एक्सीडेंट भी भाई हेड ऑन कॉलिजन होता है और ये भी ओवरटेकिंग करने की वजह से होता है। हम हाईवे पे जब भी जाते हैं तो भाई बस हमारे दिमाग में रहता है जल्दी से जल्दी ओवरटेक करके, अगर कोई गाड़ी आगे सामने धीरे चल रही है तो बस ओवरटेक करने की सोचते हैं, बट ये नहीं देखते कि हाँ आसपास में भी कोई गाड़ी आ रही है, चाहे सामने से कोई गाड़ी आ रही है नहीं आ रही है। तो ये एक्सीडेंट इसी वजह से होता है और इसके अंदर जितनी सारी गलती रहती है भाई वो टेंपो ट्रैवलर की रहती है, उसको ही कुछ ज़्यादा जल्दी रहती है ओवरटेक करने की, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो जाता है। वो एक गाड़ी को ओवरटेक करने की कोशिश करता है और सामने से एक बस आ जाती है, और बस कोई इतनी छोटी मोटी चीज़ नहीं है कि एकदम से ब्रेक मारोगे तो कार की तरह वो रुक जाएगी। भाई बड़ी गाड़ी है तो उसको टाइम तो चाहिए ही चाहिए रुकने के लिए। इतने में ही जो है भाई जो टेंपो ट्रैवलर जैसी उसको ओवरटेक करने की कोशिश करता है, इतने में सामने से बस आ जाती है और बस सीधा जो है हेड ऑन कॉलिजन कर देती है। इसके अंदर एक बंदे की तो डेथ हो जाती है और लगभग छः से ज़्यादा लोग इंजर्ड हो जाते हैं। टेंपो ट्रैवलर को अगर आप देखोगे तो पूरी तरीके से टोटली डैमेज हो गया है और बस के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस हैं, बट टेंपो ट्रैवलर में आप लोगों को ज़्यादा डैमेजेस देखने को मिल रहे होंगे। नेक्स्ट सेवन, वखो में ये एक्सीडेंट होता है। सेनापति एंड डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की रोड जो रहती है वहाँ पर ये एक्सीडेंट होता है। एक ट्रैवलर जो कि काफ़ी ज़्यादा पीछे से तेज़ी में आ रहा होता है और सुबह सुबह में ये एक्सीडेंट होता है और ये एक्सीडेंट सिर्फ और सिर्फ ओवर स्पीडिंग करने की वजह से होता है। होता क्या है, एक कर्व बना रहता है जिसके ऊपर भाई इस गाड़ी को मुड़ के जाना होता है, बट ओवर स्पीडिंग अगर आप लोग कर्व पे करोगे तो भाई इस गाड़ी को संभालना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर यही एग्जैक्टली यही चीज़ होती है कि ये जो कर्व रहता है ना, यहाँ पर गाड़ी की स्पीड कहीं ना कहीं पचास साठ के पास रहनी चाहिए और ये बंदा लगभग कम से कम सौ से प्लस गाड़ी को भगा रहा होता है और एकदम से सोचता है कि कट मार के मैं आराम से निकल जाऊंगा, बट यहीं पे पूरा का पूरा एक्सीडेंट हो जाता है। गाड़ी जो है वो अनकंट्रोल हो जाती है और सीधा जाकर के एक खाई जैसी रहती है, वहाँ पर गिर जाती है। इस एक्सीडेंट में भाई काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, लगभग अट्ठारह उन्नीस लोग जो हैं वो काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड होते हैं और एक बंदे की तो ऑन the spot death हो जाती है। तो भाई अगर आप लोग भी कर्व पे बहुत ज़्यादा तेज़ गाड़ी मोड़ने की कोशिश करते हैं या फिर अगर आपको लगता है कि नहीं भाई एकदम मैं आराम से निकाल लूँगा, तो थोड़ी सी गाड़ी स्लो करके निकाला करो, क्योंकि आप लोगों को नहीं मालूम एकदम से कब गाड़ी डिसबैलेंस हो जाएगी और आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाओगे। एक बार वो अनकंट्रोल हुई तो भाई भूल जाओ, जहाँ उसका मन करेगा वो वहाँ जाएगी, पहले ठुकेगी मारेगी जो भी करेगी करेगी ही करेगी। नेक्स्ट नंबर एट, ये एक्सीडेंट होता है जम्मू में रजौरी के पास में। ये हाई स्पीड की वजह से होता है ये एक्सीडेंट भी, बट यहाँ पर हाई स्पीड की ही गलती नहीं है, मैं और कुछ लोग भी है जिनकी वजह से ये एक्सीडेंट हो जाता है। बेसिकली ये एक्सीडेंट होता है मॉर्निंग के टाइम में, एक ट्रैवलर जो कि डंपर ट्रक को हिट कर देता है जो कि साइड में खड़ा रहता है। इसके अंदर एक बंदे की तो डेथ हो जाती है और लगभग तीन लोग जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ट्रैवलर वाले की गलती है क्योंकि वो ओवर स्पीडिंग कर रहा था। मैं मानता हूँ वो ओवर स्पीडिंग कर रहा था, बट जिस कर्व पे वो ओवर स्पीडिंग कर रहा था एकदम जस्ट बगल में ही जहाँ पर वो कर्व रहता है वहीं पे उस ट्रक ड्राइवर ने भाई ट्रक खड़ा कर दिया होता है, जहाँ की बल्कि नो पार्किंग रहती है, वहाँ पे कोई भी गाड़ी नहीं खड़ी होनी चाहिए क्योंकि पीछे से गाड़ी तेजी में ही आ रही होती है। और वो ट्रक ड्राइवर भाई किस वजह से गाड़ी ट्रक अपना खड़ा करके चला जाता है, किस वजह से नहीं, ये तो मुझे नहीं मालूम। टेम्पू ड्राइवर है भाई वो एकदम से जैसी कर्व पे मुड़ता है तो सामने से गाड़ी आ रही होती है जिसको जगह देने के चक्कर में भाई वो सीधा ले जाकर के डंपर से हिट हो जाता है।
लोग देख रहे होगे तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस देखने को मिल रहा होगा और इसमें तो एक बंदे की डेथ भी हो जाती है। मतलब दूसरे को बचाने के चक्कर में भाई यहाँ पर पूरा का पूरा ये जो एक्सीडेंट है वो हो गया। नेक्स्ट नंबर नाइन, बैंगलोर में ये एक्सीडेंट होता है एक ट्रैवलर और एक टाटा सुमो के बीच में वेदी हॉस्पिटल के पास में। रात के साढ़े दो बजे ये एक्सीडेंट होता है, हेड ऑन कॉलिजन हो जाता है, एक पर्सन की इसमें डेथ भी हो जाती है ऑन the spot और काफ़ी लोग इंजर्ड भी हो जाते हैं। टाटा सुमो जो है भाई राइट साइड से काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है, इसके अंदर आप लोग देख सकते हो, और टेम्पो ट्रैवलर की हालत जो है वो भी ख़राब है। तो ये एक्सीडेंट जो बेसिकली होता है भाई हेड ऑन कॉलिजन रात के टाइम में वैसे नॉर्मली लोग सोचते हैं कि रोड खाली है तो थोड़ा सा भगा लिया जाए, वहीं कहीं ना कहीं एक्सीडेंट होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि हम लोग चीज़ों को इग्नोर करने लगते हैं कि अरे कौन देखने वाला है, कौन चलान हमारा करने वाला है, भगाओ गाड़ी जितनी भगानी है जल्दी पहुँच जाएंगे, तो उसमें कहीं ना कहीं एक्सीडेंट होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। टाटा सुमो को भी आप लोग देख सकते हो और ट्रैवलर को भी देख सकते हो, दोनों की हालत जो है वो खस्ता हो रखी है। तो लास्ट नंबर टेन, एक ट्रैवलर और एक इनोवा के बीच में एक्सीडेंट होता है। जो ट्रैवलर रहता है भाई उडुपी से मैंगलुरु की तरफ जा रहा होता है और जो इनोवा रहती है वो मैंगलुरु की तरफ से उडुपी की तरफ आ रही होती है। ये एक्सीडेंट का जो सारा का सारा कारण रहता है वो बारिश होना होता है। बेसिकली जो ये रास्ता रहता है यहाँ पर कुछ टाइम पहले ही बारिश हुई होती है और रोड जो है वो गीले रहते हैं और इनोवा वाला बंदा थोड़ी सी स्पीडिंग कर रहा होता है। एकदम से एक जगह ऐसे एक कर्व पे ऐसा आता है भाई जहाँ पर गाड़ी जो है वो अनकंट्रोल हो जाती है और फिसलते हुए सामने से आ रही ट्रैवलर के अंदर जाकर के हिट हो जाती है। खैर इसके अंदर किसी की भी जान नहीं जाती, किसी को भी, क्योंकि जो, क्योंकि जो टेम्पो ट्रैवलर है भाई वो उतनी ज़्यादा तेज़ अपनी गाड़ी नहीं लेकर के आ रहा होता और जो गाड़ी है वो स्किड करते हुए भाई धीरे धीरे जा करके उससे जा करके हिट हो जाती है। यहाँ पर डैमेजेस हैं, इनोवा में भी थोड़े बहुत डैमेज आपको मिलेंगे और ट्रैवलर में भी थोड़े बहुत डैमेजेस देखने को मिल रहे होंगे, बट खैर शुक्र है कि भाई किसी की भी जान नहीं गई। तो यही था आज का वीडियो। I hope so आप लोगों को वीडियो देख करके काफ़ी चीज़ें समझने को मिली होंगी। और बाकी किसी नेक्स्ट टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो INSTAGRAM पे डीएम कर देना भाई, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आप लोगों को वीडियो लेकर के आऊँ। बाकी मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। होप सो आप लोगों को काफ़ी चीज़ें समझने को मिलती होंगी मेरी वीडियो के थ्रू। बाकी अगर आप लोगों को कुछ और टॉपिक पे वीडियो चाहिए, कुछ अलग चाहिए, तो आप मुझे बताना ज़रूर कि आप लोगों को क्या चीज़ देखने का ज़्यादा मन करता है।